विज्यादी मित्रो और मेरे साथ ही सिक्षक मित्रो सभी को मेरा नमस्कार लोवर लिम के इस दूसरे प्रेजन्टेशन लेक्चर में मैं आप सभी लोगों का स्रागत करता हूँ पहला जो लेक्चर हमने लिया पार्ट वन जो था उसमें हमने देखा कि जो थाई का जो बोन है फीमर और जो नी का जो जो जॉइन बनता है वहाँ पे टैला होता है उसके बारे में हमने बात करी आज का जो लेक्चर है उसमें कुल 28 28 जो बोन है कुल मिला के जो हमारे लेग रीजियन में और हमारा जो पैर का जो पंजा है जिसे हम फूट कहते हैं तो ये फूट में कौन से बोन है और ये लेग जो है इन में कौन से बोन है और कौन से जॉइंट है इनके बारे में आज ह हम बात कर रहे हैं तो पहला जो पॉइंट है जो हमारे सामने आ रहा है उसके हम बात कर रहे हैं जो पैर का जो बोन है वो skeleton of the leg जिसमें tibia तो आप देख सकते हैं यह जो है यह भी tibia यहाँ पे यहाँ पे आप देखेंगे तो हमारे पैर में tibia की exact position क्या है वो आपको पता चलेगा और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं तो tibia अब tibia क्या है तो देखें तीबिया का दूसरा नम क्या है तीबिया को shine bone भी कहते हैं और यह बड़ा है और medial यानि बीच में होता है और हमारा सरी का जो वजन है वो इसके उपर आता है यानि कि weight bearing bone of the body है ठीक है हमारे पैर में यह हमारा वजन जो है उसको डोता है आजा अब इसका जो नाम है the term tibia वो ऐसा नाम क्यों रखा गया है तो tibia का मतलब होता है flute और flute जो है flute का मतलब होता है बासुरी तो इसका नाम ऐसा क्यों रखा गया tibia इस bone का तो देगे पुराने शामय में क्या होता था जो पंची होते हैं पक्षी ठीक है तो पक्षियों के जो tibial bone थे उनका इस्तमाल musical instrument बनाने के लिए होता था तो उस पे से ये जो bone इसका नाम तीबिया रखा हुआ है तो ये पहला point था दूसरा जो point है उसके बारे में हम बात करते हैं देखें तीबिया जो है वो किसके साथ में जुड़ता है तो proximal end with the femur and fibula आप देखोगे यहां पे जो tibia है तो यहां पे किसके साथ में जुड़ रहा है फीमर के साथ में और यहां पे आप देखेंगे तो यह किसके साथ में जुड़ रहा है जो fibula है उसके साथ में जुड़ रहा है तो tibia जो है tibia क्या याद रखना है हमको आगे के छोर पे किसके साथ जुड घ Defense investor के साथ में जो हम देखा और जो दूसरा दूसरा जो ends है उसका जो दूर का जो end इसमें वह और प्रविवॉर ने जूड़ता है जैसे कि यहां पे सकता आता ज किसके साथ of ankle तो यहां पे भी देखते हैं अपन यहां पे आप देखोगे तो देखिए यह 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 तालस बोन बता है और यह जो मैं अभी ड्रॉ कर रहा हूं वो टीबिया का दिश्टल एंड है और यह यहां पे जुझा है तो डिस्टल एंड हो वो किस के साथ में जुड़ता है Cheers के साथ में और फिबिया के बीचों जिस तरह अलना और रेडिय के साहन वह एक दूसरे से जुड़े होते थे इंटर इंट्रो सिए मेंब्रैन तो उसी तरह तीबिया और फिबुला जो है उसके बीच में भी आप देखोगे तो ये इंटर सैस मेंब्रें पाई जाती है तो ये जो है ये दोसरा पॉइंट था तीसरा जो पॉइंट है उसके उपर आते हैं देखिए अब the proximal end of the tibia is expanded into lateral condyle and medial condyle पहले मैं आपको tibia का lateral और medial condyle दिखा देता हूँ यहाँ पर आप देखोगे तो देखिए यह पूरा यह tibia दिखाया है हमको ठीक है यह figure में और इसमें उपर आप देखोगे तो यह जो है यह medial condyle और यह जो है यह lateral condyle तो यह medial और lateral condyle जो है वो किसके साथ मैं जूड रहे हैं तो यह जो condyle है वो articulate with the condyle of the femur जैसे यह जो है यह medial condyle और यह जो है यह lateral condyle तो यह क्या है यह medial condyle medial condyle of femur हुआ और यह lateral condyle of femur हुआ ठीक है तो यह एक दूसरे के साथ क्या करते हैं जूडते हैं तो यहाँ पर जो joint बन रहे हैं यह जो joint बनाया है इनको क्या कहते हैं tibio femoral या तो knee joint कहते हैं यहाँ पर जो joint बना यह जो joint है यह knee joint है या तो इसको tibio femoral joint कहते हैं तो फिर से यह medial condyle tibia का यह medial condyle femur का यह lateral condyle tibia का यह lateral condyle femur का एक उसे के साथ जूडते हैं और जो joint बनता है उसको tibio femoral या तो knee joint कहते हैं यह ताओ पॉइंट है चौथा जो point है अब देखिए the inferior surface of the lateral condyle पहले तो lateral condyle कहा है तो यह रहा lateral condyle उसकी जो नीचे की surface है वो articulate with the head of the fibula तो यह देखिए head तो यह दिख रहा है आप यहाँ पे यह दोनों जूट रहा है इस जगा पे ठीक है के नहीं तो फिर से क्या लिखा है inferior surface of the lateral condyle यह जो है lateral condyle की यह inferior surface जो head of the fibula है उसके साथ में जूट रही है ठीक है point यह रहा और यहाँ पे आप देखोगे तो आपको पता चल जाएगा figure यह चल यह पांच नंबर का जो point है उस पे आते हैं अब पहले concave condyle की बात करते है condyle कौन से तो tibia में हमने देखा एक तो lateral condyle होता है यहाँ पे ठीक है यह lateral condyle है और दूसरा कौन सा है दूसरा यह जो pink यह purple color का arrow जो है यह medial condyle ठीक है यह medial condyle यह view देखोगे आप तो पता चल जाएगा कौन सा व्यू है यह anterior view है यह posterior view है तो इसमें यहाँ पे भी आप देख सकते हैं यहाँ पे भी tibia में यह medial condyle और यह lateral condyle तो यह जो दोनों जो condyle है medial और lateral condyle उनके बीच में क्या है वो एक दुसे से अलग होते हैं किस से separated by an upward projection थोड़ा उबरा हुआ पार्ट होता है यह उबरा हुआ जो portion है इतना यह दोनों condyle के बीच में इसको intercondylar eminence कहते है ठीक है lateral और medial condyle के बीच में क्या है intercondylar eminence 5 नमबर का point था अब जो 6 नमबर का point है उसकी बात करते हैं तो देए टीबिया की जो आगे की जो सर्फेस है anterior सर्फेस वहाँ पे एक projection है तो यह जो projection है इसको tibial tuberosity बोलते हैं ठीक है और यह जो है यह है टेला तो टेला और tibial tuberosity जो है वह एक दूसरे से जो ligament है उससे जुड़े होते हैं तो यह जो ligament है इसको teller ligament कहते हैं यह आगे भी आ चुका है यह point ठीक है फिर से repeat हो रहा है teller ligament के बारे में तो छे नंबर का point teller ligament साथ नंबर का जो point है उस पे हम आते हैं अब क्या कह रहा है साथ नंबर में inferior to and continuous with tibial tuberosity ठीक है तो inferior to and continuous with tibial tuberosity is a sharp ridge tibial tuberosity के नीचे और continuous एक बहुत पैनी धार होती है ठीक है और यह जो धार है इसको anterior border या तो crest या तो scene कहते हैं ठीक है तो यहां पर आप देखोगे तो यह जो बताई है आपको ठीक है यह क्या है anterior border है तो anterior border के बारे में क्या याद रखना है हमको inferior to and continuous with the tibial tuberosity क्या होता है शाप ridge होती है हमारी skin के नीचे और इसको क्या कहते हैं anterior border या तो crest या तो scene कहते हैं तो यहां पर दिखाई गई है यह anterior border जो है वह आप देख सकते हैं पूरा अना यह पूरा एंटिरियर border है अब आठ नंबर का जो point है उस पे हमाते है अब आठ नंबर के point में आठ नंबर का जो point है इसमें पहले तो medial surface मैं आपको देखा देता हूं देखिए यहां पे नाम लिखा है medial surface यह medial surface है tibia का ठीक है तो point क्या है theory point फिर मैं आपको figure में समझा देता हूं the medial surface of the distal end of the tibia forms the medial melleus medial surface जो है tibia का वो दूर के छोर पे क्या बनाता है एक हथोड़ी जैसा hammer एक हथोड़ी जैसा potion बनाता है जिसको medial melleus कहते है तो आप यहां पे देखोगे के जो medial surface थी उसने यहां पे दूर के छोर पे क्या बनाता है यह थोड़ी जैसा जो part बनाता है इसको medial melleus कहते है ठीक है और यह जो medial melleus जो है वो क्या करता है this structure articulate with the talus of the ankle जो हमारा जो ankle का जो talus bone है उसके साथ में यह medial melleus जो है वो जुड़ता है ठीक है तो यह talus के साथ में किस तरह से जुड़ता है तो यहां पे दीख लीजिए आप यह medial melleus है और यह जो है यह ठीक है यह talus के साथ में जुड़ रहा है ठीक है हमारे ankle का जो talus है उसके साथ में जुड़ रहा है और क्या कहते हैं and forms the prominence that can be felt on the medial surface of the ankle तो आप अगर जुकोगे तो बाहर की और जुक के आप अगर आपके नीचे वाले जो फूट है उसको साइड में चुओगे तो यह जो है इसको आराम से आप felt कर सकोगे ठीक है medial malice जो है उसको हम जड़ा नीचे की और जुक के अगर हमारा जो फूट है उसको उसके उपर की और जड़ा छूते हैं तो यह मीडियल जो मेलस है उसको हम मैसूस कर सकते हैं ठीक है तो यह आठ नंबर का जो पॉइंट है वो यह मीडियल सर्फेस और इसकी बात करी मीडियल मेलस नौ नंबर का जो पॉइंट है उसकी हम बात करते हैं देगे यह जो है यह टीबिया है यह फिब्यूला है चलिए अब फिब्यूलर नॉच आर्टिकलेट विद दिज्टल एंड अब दे फिब्यूला पहले तो फिब्यूलर नॉच यह रही फिब्यूलर नॉच यह फिब्यूलर नॉच किसमे है तो तीबिया के डिज्टल एंड पर क्या होती है फिब्यूलर नॉच होती है और यह जो नॉच है फिब्यूलर होती है, distal end of the fibula. तो यह क्या है? Fibula का distal end है. फिर ऐक बार यह क्या हूई? टीबईया की Fibular notch और यह क्या है? Fibula का distal end? यह दोनों के बीच में जो ज्वाइट बना इस ज्वाइट को क्या कहते हैं tibio fibular joint तो tibio fibular joint कहा है यह जो है यह tibio fibular joint ब्रना 9 नंबर का point और यह रही उसकी figure 10 नंबर का जो point है उसके उपर अब आएम आते हैं अब Полग दिखिए क्या लिखा है of all the long bones of the body the tibia is the most frequently fracture सबसे जादा जो fracture होते है वो किस में होते हैं tibia में होते हैं and is also the most frequent site of an open fracture ठीक है open fracture जो होता है या तो compound fracture जो होता है दूसरी अडियो के साथ में जूड के भी जो fracture होता है उसमें भी ये जो है वो involved रहता है tibia वो जल्दी से इसमें फैक्चर हो जाता है अब जो 11 नंबर का जो point है उसके हम बात करते हैं तो अब हम बात कर रहे हैं tibia की बात तो हम नकल लिए अब जो fibula है उसके बारे में बात करते हैं देखे पहले fibula जो है वो आप अच्छे से देख लीजिए मैं बड़ा कर देता हूँ तो fibula जो है वो आप देख लीजिए ये जो है यहाँ पे एक मिनुट ये जो है नाम लिखा है fibula तीक है इसके बारे में हम आप discussion कर रहा है तो fibula कहां होता है आप देख सकते हैं टीबिया से पेरलल है और लेटरल साइड में है उसके साइड में है बाजू में है और बट इस कंसिट्रेबली स्मॉलर लेकिन fibula जो है वो टीबिया से काफी छोटा है ठीक है तो क्या याद रखना है हमको fibula जो है वो टीबिया से parallel है उसके बाजू में है और उससे काफी छोटा है 12 नंबर का जो पॉइंट है अब उस पे आते हैं देखे अब फिबूला जो है आगे देखोंगे आप तो देखिए फिमर तो कहां रहे गया यहां रहे गया और यह फिबूला का हेड यहां पे है तो फिबूला जो है वो फिमर के साथ में नहीं जुड़ता ठीक है तो फिबूला डज नोट आर्टिकुलेट विद देखिए विद फिमर बट यहां पे आप देख रहे हैं यहां पे जो यह जो एंकल जॉइंट बंद रहा है यह एंकल जॉइंट को स्टेबिलाइस करने में जो फिबूला है वो पाटिसिपेट कर रहा है उसमें हेल्प वो कर रहा है ठीक है तो फिबूला जो है वो एंकल जॉइंट में हेल्प करता है ठीक है और उसको स्टेबिला भी करता है, तेरा नंबर का जो पॉइंट है, उसके बारे में हम बात करते हैं, देखिए, अब दी हैड आप दी फिबिला, तो ये जो है, ये, ये हैड आप दी फिबिला है, प्रॉक्जिम लेंड यानि आगे की ओर पे, ये, आटिकलेट वि την कोर्गा है, एतना जो पाइट है, ठीक है, ये जो पाइट है, ये हमको पता है कि ये लेटरल कोंडाइऍ अब टी बिया है, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यह जो है यह head head of the fibula और यह lateral condyle of the tibia यह दोनों एक दूसरे के साथ में आगे की और एक joint बना रहे है ठीक है यह जो joint है वो कहाँ पर है तो यह जो है यह तो knee joint है below the level of knee joint knee joint के नीचे जो joint बन रहा है इसको क्या कहते है तो यह जो joint है इसको कहते है proximal नाम याद रखेंगे proximal tibio fibular joint तो यहाँ पर आप देखिए proximal tibio fibular joint ठीक है मैं आपको बता देता हूँ यह जो है यह है proximal tibio fibular joint तो फिर से एक बार यह joint किसके बीच में बनता है head of the fibula और lateral condyle of tibia जो गुटने का जो joint है उसके नीचे एक और joint बनता है इस joint को proximal tibio fibular joint कहते है चोदा नंबर का जो point है अब उसके उपर आते हैं अब यह है अब फिबूला का जो distal end है वो arrow head shape होता है arrow का head आपने देखा होगा अना जिसको हम तीर तीर कहते है ना तीर के आगे का जो portion है यह तीर अगर है तो तीर में आगे का जो part है यह क्या यह arrow head होगा ना यह ऐसा ठीक है तो यहाँ पे आप देखोगे कि यह जो part है ठीक है तो distal end of fibula arrow head shape होता है and has a projection यह उबरा हुआ जो area है वो उसको क्या कहते हैं तो यह उबरे हुए part को कहते हैं lateral mellowless तो यहाँ पे जो बताया है fibula का lateral mellowless बताया है और यह किसके साथ में जोड़ता है तो articulates with the talus of the ankle तो lateral mellows जो है यहाँ पे भी आप देखोगे तो lateral mellows जो है वो टेलस के साथ में यहाँ पे भी आप देखोगे lateral mellows जो है वो यहाँ पे टेलस के साथ में जोड़ता है तो 14 नंबर का जो पॉइंट है उसमें lateral mellows जो है वो टेलस के साथ में जोड़ता है ankle के आचा और this forms the prominence on the lateral surface of the ankle तो यह जो है lateral mellows यह एक उबरा हुआ पार्ड है और इसको आप lateral surface of the ankle आपकी जो पेर की एड़ी है उसमें अन्दर की और आप जुपके अंदर की और अगर आपका पेर का जो फूट है पेर का जो पंजा है उसमें अंदर की और से उसको छुएंगे तो आप उसको मैसूस कर पाएंगे लेटरल मैलेज को ठीक है 15 नमबर का पॉइंट 16 नमबर का जो पॉइंट है उस पे आते हैं यहां पे आप देखिये फुबिला अलसो आटिकलेट विध टीबिया एड फुबिलर नौच तो फॉम डिस्टल टीबियो फुबिलर जोईंट फुबिला जो है वो टीबिया के दूसरे यानि की दूर के छोर पे जुड़ती है कहां पे फुबिलर नौच के साथ में और क्या बनाती है? डिस्टल टीबियो फिबिखि liquid joint तो यहाँ के क्या बन राता है? डिस्टल टीबियो फिबिलर joint तो यह point और यह point जो है, फिर से आ गया और repeat हो रहा है ठीक है कि नहीं? डिस्टल टीबिखि फिबिलर joint पेहले भी हमने बात करी 17 नमबर का जो पॉइंट है उस पे आते हैं पीबूला के बारे में बात कर ली अब हम skeleton of the foot जो हमारा पेर का जो पंजा है इसके बारे में अब हम बात कर रहे हैं इन में कौन से बोन है ठीक है फुट में हमारे तो जो दोनों ही दीखा है फुट में अब फुट के बोन कौन से हैं उसके बारे में बात करते हैं तो देखिए तो देखिए तो देखिए तार्सस एंकल इस दी प्रॉक्जिमल रीजियन of the foot हमारे पेर की जो एडी है ठीक है वो हमारा जो फुट है पेर का पंजा है उसका आगे का पार्ट बनाती है और इसमें जो अमारी जो एडी है एंकल है ठीक है उसमें साथ टार्सल बोन होते हैं ठीक है याद रखेंगे हम सेवन सेवन टार्सल बोन ये सेवन टार्सल बोन कौन से होते हैं तो दे इंकलूट टैलस देखते जाते हैं टैलस ठीक है टैलस फिर कलकेनियस तो तो यहां पे यह रहा कैलकेनियस ठीक है यहां पे और यह रहा कैलकेनियस ठीक है और यह कैलकेनियस जो है क्या लिखा है located in the posterior part of the food तो आप देखोगे तो हमारा जो पेर का जो पंजा है उसमें पीछे की और यह लोकेटेड है कैलकेनियस कैलकेनियस ठीक है तो 17 नमबर में ठीक है क्या याद रखना है हमको कि पर तार्सल जो है ankle वो food का आगे का part है उसमें 7 bone होते हैं इसमें talus होता है ठीक है और जो कैलकेनियस होता है वो पीछे की और होता है 18 नमबर का जो point है उसकी हम बात करते है देखिए जब हम टार्सल की बात करते हैं तो टार्सल में जो कैलकेनियस जो है वो सबसे बड़ा और सबसे मजबूत तार्सल bone है तो यह जो कैलकेनियस जो है यह सबसे बड़ा है और सबसे मजबूत है ठीक है अब 19 नमबर का जो point है उस पे आते हैं देखिए फिर आगे की और जो टार्सल बोन है वो कौन से है तो नेविक्यूलर तो यहां पे देखिए आप यह जो है यह नेविक्यूलर दिखाया है ठीक है फिर त्री क्यूनिफॉर्म बोन्स यहां पे आप देखोगे यह जो है तो यहां पे यह जो है यह तीन क्यूनिफॉर्म बोन्स बताएं ठीक है और इनको क्या कहते हैं यह जो क्यूनिफॉर्म बोन्स यह इनको third, second and first cuniform bone या तो फिर इनको क्या कहते हैं lateral, intermediate, medial देख लेते हैं देख लेजिए lateral, intermediate, medial cuniform bone ठीक है तो अभी तक आपने गिने तेलस हो गया फिर calcanis हो गया ठीक है फिर ये navicular हो गया ठीक है, ये एक दो तीन होए, फिर ये तीन कंसे होए cuniform, और फिर एक जो है वो cuboid, ऐसे मिला के कितने होए, total 7 होए ठीक है, तो tarsal कितने होए, 7 होए न, और ये वाला जो है, वो cuboid इस तरह से 7 हो गए अब 20 नंबर का जो पॉइंट है, उस पे आते हैं, अब देए, तारसल बोन जो है, उनके तारसल बोन को याद करने के लिए, ये एक memory add आपको दिया है, तो ये क्या है, mnemonic, mnemonic for तारसल, तारसल बोन की नाम याद करने के लिए, आपको एक फॉर्मूला इन्होंने दिया है, कि भई, तॉल centers never take shots from corners उंचे जो कौने होते हैं, वो कभी, अना, tall centers never take shots from the corners, अब ये क्या मतलब है, इसका, tall centers never take shots shots from corners, जो उंचे कौने होते हैं, वो कभी कौनों में से short नहीं लेते, तो आपको इस तरह से याद करना है, तो इस तरह से आप याद करिए, ठीक है, सबका एक एक ले लिया, ले लिया है, न, न, टी लिया, सी लिया, एन लिया, टी लिया, एस लिया, एफ लिया, सी लिया, ठीक है, तो उससे, इससे आप सातों के साथ जो है वो नाम आप तरसल के याद कर सकते हो ठीक है अच्छा फिर क्या लिखा है यह नाम याद रखना है जोइन बिट्वीन दे तरसल बोन अर्दी कॉल इंटर तरसल जोइंट यह जो जोइंट है यह क्या है यह सब जोइंट जो बता रहे है यह इंटर तरसल जोइंट होते हैं तो अब इस नमबर में इंटर तरसल जोइंट के बारे में बात करनी है अब 21 नमबर में जो पॉइंट आ रहा है ठीक है अब क्या कहता है the talus the most superior tarsal bone जो सबसे उपर की और है talus bone वो ही हमारे पेर का एक ऐसा bone है हमारे पेर के पंजे का ऐसा bone है जो fibula और tibia के साथ में जुड़ता है ठीक है कैसे जुड़ता है देखिए वो एक और तो medial malus के साथ में जुड़ता है tibia के और दूसरी और जो talus है वो lateral malus of the fibula के साथ में जुड़ता है यहाँ पे आप देखिए पहले तो यह देख लीजिए medial malus आप पहले अच्छे से देख लीजिए ठीक है और यह देख लीजिए articular articular facet of medial malus है और lateral malus कहा है वो देख लीजिए ठीक है और articular facet of lateral malus तो वो अंदर है अब मैं क्या करता हूँ वो जो talus है वो उसको मैं अंदर डाल देता हूँ यहाँ पे तो यह देखिए मैंने talus bone यह पर डाल दिया तो अब जो talus bone है वो किसके साथ में joint हो रहा है वो इसके साथ में joint हो रहा है middle malus के साथ में और जो lateral malus है उसके साथ में भी जूड रहा है तो यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा यह जो figure है इसमें ठीक है चलिए medial malus का है यह medial malus है ठीक है lateral malus का है lateral malus तो यह जो है वो lateral malus है ठीक है और यह क्या है तो यह जो है यह talus है ठीक है कौन सा joint बनता है tello crural joint tello crural ankle joint का है tello crural यह जो joint है यह इतना जो joint बना यह joint को क्या कहते है यह जो joint है इसको tello crural joint कहते है ठीक है 22 नमर का जो point है अब उस पे आते है अब देखिए during walking जब हम चलते हैं तो tellus transmits about half the weight of the body to the calcaneus तो यह से जो weight है body का वो डिस पे आता है tellus पे और tellus जो है फिर वो जो weight है किसमें तो tellus जो है फिर body weight को calcaneus में टांसफर करता है और बाकी का जो weight है ठीक है बाकी का जो weight है तो वो आगी की और transform किया जाता है तो इन शॉर्ट वेट जो है वेट वोडी वेट इस तरह से आता है टैलस के उपर और फिर जो टैलस जो है उसको यहाँ पे कैलकेनियस में और फिर इस तरह पे इस तरह इस दिशा में वो उसको चैनलाइज करता है वेट को तो ये वेट के बारे में था तेश नंबर का जो पॉइंट है उस पे हम आते हैं अब देगे मेटाटार्सस मेटाटार्सस कहाँ पे है तो intermediate region of the foot हमारा जो पेर का जो पंजा है उसमें बीच में ये होता है पेले हम बात कर रहे हैं जो पेर का पंजा जो इसमें बीच का जो रीजन उसको मेटाटार्सस कहते है मेटाटार्सस में जो बोन है उनको मेटाटार्सल बोन कहते है और ये मेटाटार्सल बोन जो है वो हमारे foot में बीच में होते हैं, ठीक है, इनके जो number हैं, वो कितने होते हैं, 5 होते हैं, ठीक है, तो यहां पर दीखें, आप लिखा हुआ है, 1, 2, 3, 4 and 5, 5 होते हैं, ठीक है, और फिर इनकी position कहा है, medial, from medial to lateral position, medial to lateral position में यह arrange होते हैं, ठीक है, तो metatarsal bone जो है, वो 5 है, metatarsus में 5 metatarsal bone, 24 नंबर का जो point है, उस पे आते हैं, अब जो, जैसे हमारे हाथ में, हमारे हाथ का जो हाथ की जो अथेली थी, उसमें हमने metacarpal की हमने बात करी, तो उसी तरह से जो metacarpal जो है, पेर के पंजे में, बीच में, जो metatarsal जो है, उनमें भी आप देखोगे, तो उनमें भी क्या होता है, proximal base, देख लेते हैं, देखिए, यह जो है, जैसे एक जो है, 5 नंबर में मैं आपको दिखाता हूँ, यह जो है, यह पार्ट है, इसका base बीच वाला जो part है, वो क्या है, body, और उपर वाला जो part है, वो क्या है, head, बहुत ही आसान है, metatarsal bone में, नीचे की और क्या होता है, base, नीचे base, बीच में body, और सबसे आगी क्या होता है, head होता है, ठीक है, 24 नमबर का अब 25 नमबर में जो मेटा टार्सल जो है वो आर्टिकुलेट प्रॉक्जिमली विद फर्स्ट, सेकंड और थर्ड क्यूनिफॉर्म बोन्स देगे यहाँ पर क्यूनिफॉर्म बोन्स यहाँ पर बता है और यह ब्लेक लाइन में आप देखी सकते हैं ठीके? कि यहाँ पर जूड रही है मेटा टार्सल बोन्स जो है यह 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 जो क्यूनिफॉर्म बोन्स है उनके साथ में जूडते हैं ठीके? और मेटा टार्सल जो है और वो जो क्यूबोइड बोन्स है उसके साथ में जूडते हैं यहां पे आप देखोगे तो उसके साथ में गूटर जो जूड रहा है ठीक ہے तो मेटरसल और क्यूनिफोर्म बोन और मेटरसल और क्यूबवयड के बीच में जो जॉइंट बन रहा है यह पूरा जो black line में दिखाया या तो अभी मैं blue line गूंट के आपको बता रहा हूँ तो यह जो joint है उसको क्या कहते है इस joint को tarsal metatarsal joint कहते है ठीक है यहाँ पे जो बताया मैंने अभी आपको tarsal metatarsal joint तो यहाँ पर 25 नमबर का जो point है वो और यह जो है यह सारे जो नाम है यह joint का नाम और यह black line यह देखो गया आप तो इससे भी आपको यह point आराम से समझ में आ जाएगा 26 नमबर का जो point है उस पे हम आते हैं अब देखिए जो metatarsal जो है distally they articulate with the proximal row of the phalanges पेरों की जो उंगलियां है उसके साथ में जुड़ते हैं यह देखिए आप metatarsal जो है वो यहाँ पे देखिए किसके साथ में जुड़े हैं तो पेरों की जो उंगलियां उनके साथ में जुड़े हैं ठीक है तो यहाँ पे जो joint बंद रहा है यह joint है उनको क्या कहते है metatarsal phalangeal joint जो अभी मैंने आपको बता यह बता याँ है इन joint को क्या कहेंगे метatarsal phalangal joint कहेंगे आपने metatarsal है यह वाला वह आप देखसकते हैं कैसा है अरौत और बाकि आ era 1-3-4-5 वह क्या है थोड़े पतले हैं तो पहला metatarsal मोटा होने का कारण क्या है इड्जादा वजन वो ज्यादा वजन जो है वो डोता है वो ज्यादा वजन को सहन करता है इसलिए 26 नंबर का जो point है वो 27 नंबर का जो point है उससे हम आते हैं phalanges ठीक है क्या लिखा है phalanges कहा ले ज़िए भी है हमारी पेर की जो उंगलियां है पेर की उंगलियों में जो bone है उनको हम phalangeal bone कहेंगे और वो कहाँ पे हैं तो distal component of the food हमारा पाउं का जो पंजा है उसमें दूर की ओर ये phalangeal bone होते हैं ठीके और इनकी जो arrangement है ठीके वो हमारे हाथों की जो उंगलियां है उनमें जो bone थे उससे भी इनकी arrangement मिलती जलती होती है आचा जो numbering है to the toes are number पेरों की जो उंगलियां है उनके जो bone है उनको भी हम एक से पाँच में ही number देंगे यसे इसको मैं एक दे सकता हूँ फिर ये दो फिर तीन फिर चार फिर पाँच इस तरह से इनको number दिया जाता है ठीके तो कहां से शुरुआत होती है beginning with the great toe तो ये जो है ये great toe हुआ ठीके प्रॉम मीडियल प्रॉम मीडियल टू लेटरल बीच में से फिर लेटरल में जाएंगे कोई भी phalanx हो each phalanx singular है एक पाँच की जो उंगली है उसको उसका जो bone ठीके each phalanx जो है तो हर एक phalanx में क्या होता है proximal base यहाँ पर आप देखोगे तो क्या है phalanx में proximal base फिर बीच में intermediate shaft तो ये जो है shaft या तो body and distal head तो यहाँ पर आप देखोगे तो distal head ठीके team part हो गए बहुत ही आसान है क्या होता है base होता है body होता है और head होता है हर एक phalanx में ठीके फिर the great or big toe यानि ये इतना जो है ये ठीके ये वाला जो पार्ट है इसको क्या कहते है तो इसको कहते है बीक टो या तो अंगुठा जो कहते है न भै पैर का अंगुठा उसकी बात कर रहे हैं तो the great or big toe जो है has two large heavy phalanges एक ये हो गया और एक ये हो गया ठीके तो ये वाला जो है इसको क्या बोलेंगे प्रॉक्जिमल फैलंज और ये जो है इसको क्या बोलेंगे डिस्टल फैलंज ठीक है अब लास्ट वाला जो पॉइंट है उसकी बात करते हैं अच्छा धी अधर फोर टो ये बाकी की जो उंगलियां है उनकी बात करते हैं उनमें three phalanges हैं देख सकते हैं आप ठीक है कौन-कौन से तो प्रॉक्जिमल मीडल न डिस्टल proximal middle distal proximal middle न डिस्टल टीक है यहां पे भी लिखा ही है देख लिजे आप नाम proximal middle distal टीक है अच्छा फ 커피 क्या लिखा है joints between phalanges of the foot like those of the hand are called inter phalangeal joint तो यह जो है यह क्या है यहाँ पे जो देखेंगे यह जो है यह न यह फैलेंग्स फैलेंग्स के बीच में जो joint है तो इनको क्या कहेंगे inter phalangeal joint कहते हैं ठीक है तो अब सारे जो point थे वो यहाँ पे खतम हुए जाने से पहले सारे जो figures हैं मैं दिखा देता हूँ अच्छे से देख ले ना कोई कुछ बात समद में नहीं आई हो तो आप समद सकते हो अच्छे से अच्छे से कोई मैं एंग कोई च्छे अच्वाँ फारे जाऊ कर देखा हैं अच्छे से कोई ऐस देखा हैं झाल झाल